JAMMU KASHMIR में विधानसभा चुनावों की घोषणा होने से पहले ही भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव प्रचार शुरू कर दिया है। नमस्कार। रणबीर सिंह पुरा के बाना सिंह स्टेडियम में भारतीय जनता पार्टी द्वारा आयोजित विशाल रैली में केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा कि अगले महीने यानी सितंबर में JAMMU KASHMIR में चुनाव होने जा रहे हैं। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने JAMMU KASHMIR में जो विकास के बयार लाई है और 370 तथा 35 ए को हटाकर जो जनता को सुविधाएं दी हैं और देश के साथ JAMMU KASHMIR को एकात्म किया है, उसके लिए उन्हें पक्का विश्वास है कि JAMMU KASHMIR की जनता भारतीय जनता पार्टी को भारी बहुमत से सत्ता में लाएगी। विधानसभा चुनावों की घोषणा होने में अभी समय है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से विशाल रैली का आयोजन किया, उसे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव प्रचार में अभी से बाकी पार्टियों से बाजी मार ली है। भारतीय जनता पार्टी ने इस रैली का नाम एकात्म महोत्सव रैली रखा था और इसको आयोजन जो है इसका रणबीर सिंह पुरा बॉर्डर एरिया के बाना सिंह स्टेडियम में रखा गया था, जहां हजारों की संख्या में लोग पहुंचे और बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी के झंडे लहराते हुए कार्यकर्ता उत्साहित दिखाई दिए। बाद में मीडिया को संबोधित करते हुए भाजपा नेताओं ने कहा कि उन्हें पक्का विश्वास है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत से सत्ता में आएगी और JAMMU KASHMIR में एक बार फिर से विकास की बयार पहले से कई गुना तेज हो जाएगी। नमस्कार, जय हिंद। भारतीय जनता पार्टी के इस दावे पर आपका क्या कहना है? JAMMU KASHMIR में इस बार Bharatiya Janata Party, Congress, National Conference, PDP या किसी अन्य की सरकार बनेगी? अपने विचार हमें फीडबैक में अवश्य बताएं। नमस्कार, जय हिंद।